गोंदिया जिला राष्ट्रवादी युवक कांग्रेस की ओर से केंद्र सरकार कीअग्निपथ योजना का विरोध। जी हां, गोंदिया जिला राष्ट्रवादी युवक कांग्रेस की ओर से केंद्र सरकार की अग्निपथ योजना का विरोध प्रदर्शन सरदार वल्लभ भाई पटेल प्रतिमा के सामने पूर्व विधायक श्री राजेंद्र जैन के नेतृत्व में युवक जिलाध्यक्ष केतन तुरकर एवं अन्य युवक साथियों के साथ ही धरना आंदोलन जिलाधिकारी गोंदिया को ज्ञापन सौंपा गया। गोंदिया जिले के सभी तालुका में राष्ट्रवादी युवक कांग्रेस द्वारा तहसीलदार को ज्ञापन सौंपा गया। सैनिकों के वेतन एवं पेंशन कम करने के लिए अग्निपथ भर्ती योजना लागू की गई। यह आर्मी की परंपरा, प्रकृति, नैतिकता और मूल्यों पर खरी नहीं है। सेना की क्षमता और प्रभाव पर इसका बुरा असर पड़ सकता है। सेना को टूरिस्ट संगठन की तरह समझा जाने लगेगा। चार साल बाद क्या करेंगे नए फौजी? अग्निपथ योजना में भर्ती जवान को पौने तीन साल की ड्यूटी मिलेगी। उसके बाद छह माह ट्रेनिंग में निकल जाएंगे। नौ महीने की छुट्टी भी होती है। इससे स्थायी नौकरी वाले फौजियों की ड्यूटी क्षेत्र पर भी असर पड़ेगा। चार साल बाद सेना से लौटने के बाद काम मिलना आसान नहीं होगा। उन्हें पूर्व सैनिकों का दर्जा भी नहीं मिलेगा। योजना का सबसे ज्यादा विरोध पूर्व सैनिक अधिकारियों ने किया है। भर्ती नियमों के लिंक से हटकर किया गया यह निर्णय सिर्फ धन बचाने के लिए है। इसमें सैन्य अभियानों की आवश्यकताओं और युद्ध के दौरान सैनिकों के कार्य कौशल की जरूरत को दरकिनार किया गया है। पूरी तरह से प्रशिक्षण न मिलने पर एक सैनिक किसी के भी जीवन को खतरे में डाल सकता है। अग्निपथ योजना के तहत प्रशिक्षण की जो अवधि तय की गई वह एक कुशल सैनिक तैयार करने के लिए अपर्याप्त है। यह प्रशिक्षण महज काम चलाऊ होगा। BCN NEWS गोंदिया से अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।